नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। पावर स्टार और TRENDING स्टार दोनों ने तो बवाल कर रखा है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं Pawan Singh और Khesari Lal Yadav की। बॉलीवुड की फिल्मों के टीजर रिलीज हुए हैं, बॉलीवुड के बड़े-बड़े सॉन्ग रिलीज हुए हैं, लेकिन कोई भी Pawan Singh और Khesari Lal Yadav को आज टच नहीं कर पा रहा है। म्यूजिक सेक्शन की बात करें चाहे फिर नाव की बात करें TRENDING में, तो यूट्यूब में तहलका मचा रखा है Khesari Lal Yadav और Pawan Singh ने। लेकिन एक बदलाव नजर आ रहा है, जैसा कि आप सबने देखा होगा कुछ देर पहले Khesari Lal Yadav का गाना पानी पानी म्यूजिक सेक्शन में भी एक नंबर पे चल रहा था और नाव पे भी एक नंबर पे चल रहा था, लेकिन अब Pawan Singh आगे निकल गए हैं और नाव पे मेन पे जहां ट्रेंड करना चाहिए Khesari Lal Yadav को पीछे कर दिया है और अब नाव पे ट्रेंड कर रहे हैं Pawan Singh एक नंबर की पोजीशन पे और Khesari Lal Yadav ट्रेंड कर रहे हैं दो नंबर की पोजीशन पे। तो वहीं अगर म्यूजिक सेक्शन की बात करें तो Pawan Singh अभी भी पीछे हैं, दो नंबर पे ट्रेंड कर रहे हैं और Khesari Lal Yadav म्यूजिक सेक्शन पे एक नंबर पे ट्रेंड कर रहे हैं। कमाल हो गया यार, दोनों स्टार आपस में कभी वो आगे कभी वो पीछे। दोस्तों आपको बता दूं कि ये दोनों गाने बहुत बवाल कर रहे हैं, दर्शकों को काफी पसंद आ रहे हैं। चाहे पानी पानी की बात करें akshra singh और Khesari लाल की जोड़ी की, या फिर priyanka singh की मधुर आवाज और Pawan Singh के गाने Tumsa Koi Pyara की बात करें, दोनों ही गाने बढ़िया हैं। लेकिन अभी आपको बता दूं कि नाव पे ट्रेंड कर रहे हैं Pawan Singh एक नंबर पे, तो म्यूजिक सेक्शन पे ट्रेंड कर रहे हैं एक नंबर पे Khesari Lal Yadav. क्या कहते हैं आप, क्या म्यूजिक सेक्शन में भी पावर स्टार Pawan Singh एक नंबर पे जाएंगे और Khesari Lal Yadav को दो नंबर पे करेंगे? प्लीज comment करके जरूर बताएं। और आपको बता दूं Pawan Singh के गाने ने 10 मिलियन व्यू क्रॉस कर लिया है, वहीं Khesari Lal Yadav के गाने ने 20 मिलियन प्लस व्यू गेन कर लिया है। यह बहुत अच्छा अचीवमेंट है। हालांकि Khesari Lal Yadav के बाद एक दिन बाद गाना रिलीज हुआ था Pawan Singh का, लेकिन अच्छा है, दोनों गाने कमाल कर रहे हैं। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, प्लीज comment जरूर करें। धन्यवाद।